हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं काफ़ी अच्छे होंगे। तो दोस्तों 9 सितंबर से लेकर 11 सितंबर के बीच में तीन तीन आईपीओ एक साथ ओपन होने वाले हैं। उनमें से एक और आईपीओ है क्रॉस लिमिटेड का आईपीओ। तो इस वीडियो के अंदर हम इसका रिव्यू करेंगे। सबसे पहले इसका ग्रे मार्केट का प्रीमियम देखेंगे, इससे हमें थोड़ा बहुत लिस्टिंग गेंस का अंदाजा हो पाएगा कम, और Anchor List के बारे में भी जानेंगे। फिर इस कंपनी की डिटेल्स के बारे में जानेंगे, मतलब कंपनी क्या काम करती है, कौन से सेक्टर की कंपनी है, फ्यूचर कैसा रह सकता है। फिर इस फाइनेंशियल्स और फंडामेंटल्स जानेंगे, मतलब कंपनी प्रॉफिट मेकिंग है या लॉस मेकिंग कंपनी, और अपने जो भी कंपटीटर्स वगैरह हैं उनसे महंगी वैल्यूएशंस है या सस्ती है। फिर इस आईपीओ की डिटेल्स के बारे में जानेंगे। अंत में हम जानेंगे कि क्या इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, और करें तो लिस्टिंग गेंस के हिसाब से या लॉन्ग टर्म के हिसाब से, सारी चीज़ें हम क्लियर करेंगे इस वीडियो के अंदर। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों Telegram WhatsApp चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिए ताकि छोटा मोटा अपडेट और वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और आप आईपीओ वगैरह आ रहे हैं आपके पास या आपके फैमिली मेंबर्स में किसी के पास डीमेट अकाउंट नहीं है तो Angel One के साथ बिल्कुल फ्री में आप खुलवा सकते हैं, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। और अभी आईपीओ आ रहे हैं तीन चार, उनका मैं साथ में एक साथ रिव्यू डाल चुका हूँ, वो देख लीजिएगा। आईपीओ की रैंकिंग डाली है कि पहले नंबर कौन, दूसरे नंबर पर कौन है, लॉन्ग टर्म के लिए कौन सा अच्छा है, लिस्टिंग गेंस के लिए कौन सा अच्छा है, तो वो वाला वीडियो आप देख लीजिएगा। लास्ट मतलब सेकंड लास्ट वीडियो आपको मिल जाएगा, वरना सर्च कर लीजिए आईपीओ रैंकिंग Jayesh khatri, आपको वीडियो मिल जाएगा। तो सबसे पहले GMP की बात करें तो अभी तक कोई भी डिमांड ओपन नहीं हुई है, ठीक है, बट मुझे इस कंपनी को देखते हुए लग रहा है कि इस आईपीओ की डिमांड रह सकती है, थोड़ी बहुत रह सकती है, क्योंकि इसकी Anchor List अगर देखें तो Anchor List भी ठीक आई है। अगर म्यूचुअल फंड्स के अंदर अगर बात करें तो ICICI, Axis, Kotak, Motilal Oswal, Tata, Invesco, LIC ऐसे कई बड़े नाम शामिल है। मतलब एंकर से डेढ़ सौ करोड़ रुपए जुटाए गए हैं। एफआईएस की बात करें तो ऑप्टिमिक्स, नेटेक्सिस, मैथ्यूज एशिया ऐसे कई बड़े नाम शामिल हैं। तो मतलब Anchor List अच्छी है, मतलब डेढ़ सौ करोड़ रुपए जुटाए गए हैं, सिक्स पॉइंट फाइव रेटिंग दे सकते हैं दस में से, मतलब पर्सनली मेरे हिसाब से बता रहा हूँ। तो Anchor List खराब नहीं है, अच्छी है। म्यूचुअल फंड में तो काफ़ी बढ़िया नाम है क्योंकि इसका सेक्टर अच्छा है। तो अभी GMP वगैरह तो नहीं है, बट अभी हमें वेट करना चाहिए। मुझे लगता है कि इसकी डिमांड थोड़ी बहुत रह सकती है, निराश नहीं करना चाहिए ये आईपीओ, ऐसा पर्सनली मुझे फील होता है। फिर इस कंपनी की डिटेल्स के बारे में जानें तो ये कंपनी जो है 1994 के अंदर इनकॉर्पोरेट हुई थी, करीब करीब 30 साल हो गए हैं अपनी सेक्टर के अंदर। तो ये कंपनी क्या है कि ट्रक, ट्रैक्टर, ट्रेलर और एग्रीकल्चर जो भी ये ऑटोमोबाइल्स आते हैं, जो भी ये मतलब चलने वाली चीज़ें आती हैं, तो उनके लिए इक्विपमेंट्स बनाती है, जैसे एक्सल है, सस्पेंशन है, शाफ्ट वगैरह जो आती है। उसके अलावा और भी काफ़ी सारे छोटे मोटे इक्विपमेंट्स लगते हैं इंजन वगैरह के अंदर है, मतलब काफ़ी सारी चीज़ों में इसके चीज़ें यूज़ होती है ऑटोमोबाइल सेक्टर के अंदर, तो वो ये मैन्युफैक्चर करती है। साइड में आप देख सकते हैं फोटोज़, भाई ट्रैक्टर, ट्रक वगैरह के अंदर, ट्रेलर वगैरह के अंदर ऐसी काफ़ी सारी चीज़ें यूज़ होती है। बहुत छोटी छोटी क्रिटिकल चीज़ें हैं, तो ये हर कोई नहीं बना सकता है। हाँ, कंपनियाँ खूब है, मतलब लिस्टेड भी खूब है, अनलिस्टेड भी खूब है, बट ये भी एक बढ़िया स्पेशलाइज काम है। इसकी झारखंड के अंदर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स हैं और अगर इसके क्लाइंट्स की बात करें तो बड़ी कंपनीज काफ़ी इसकी क्लाइंट्स हैं, जैसे अशोक लेलैंड है, टाटा है और भी काफ़ी सारी कंपनीज इसकी क्लाइंट्स हैं। इसका टॉप थ्री जो क्लाइंट्स हैं वहाँ से रेवेन्यू 49% के आसपास आता है, मतलब आधा से ज़्यादा रेवेन्यू टॉप तीन कस्टमर से आता है। ऐसा होना नहीं चाहिए, डाइवर्सिफाइड होना चाहिए, बट अच्छी भी बात है भाई, कोई अगर बढ़िया क्लाइंट लग जाता है तो बुरी बात नहीं है। और टॉप फाइव से 66% का रेवेन्यू जनरेट होता है। और इंडिया से बाहर एक्सपोर्ट तो कम ही होता है, मतलब इंडिया से ही ज़्यादातर रेवेन्यू जनरेट होता है। तो काम बढ़िया है, शानदार स्पेशलाइज काम है, इंजीनियरिंग से रिलेटेड है। और पर्सनली मैं भी इंजीनियर हूँ, बीटेक की हुई है मेरे, तो मुझे ऐसी कंपनीज अच्छी लगती है। फिर इसके फाइनेंशियल्स और फंडामेंटल्स के बारे में जानते हैं तो फाइनेंशियल्स 2022 से 2024 तक दिए गए हैं। एसेट्स के अंदर साल दर साल बढ़िया ग्रोथ है। एसेट्स एक सौ सत्तानवे करोड़ से तीन सौ बावन करोड़ रुपए हुए हैं। रेवेन्यू की बात करें तो दो सौ सत्तानवे करोड़ से छह सौ इक्कीस करोड़ रुपए हुआ है दो साल के अंदर, काफ़ी अच्छी बात है, मतलब डबल से ज़्यादा ग्रोथ है, टू टाइम से ज़्यादा। प्रॉफिट की बात करें तो प्रॉफिट 12 करोड़ से 45 करोड़ रुपए हुआ है, लगभग फोर टाइम्स के आसपास ग्रोथ है, काफ़ी अच्छी बात है। और प्रॉफिट मार्जिन 7.22% के निकल कर आते हैं, काफ़ी अच्छी बात है, 7% बढ़िया प्रॉफिट मार्जिन है। बाकी इसकी नेटवर्थ साल दर साल बढ़ी है, इसके हाथ में रिजर्व्स 119 करोड़ रुपए के हैं और इसके ऊपर जो बोरोइंग्स है 118 करोड़ रुपए की, बट आईपीओ के फ्रेश इश्यू से पैसे जुटा रही है, उसके अंदर 90 करोड़ रुपए इसकी उधारी चुकाने के अंदर काम में आने वाले, उसके बाद इसका डेट थोड़ा कम हो जाएगा, बहुत अच्छी बात लगी। बाकी इसकी R O E return on equity तीस परसेंट की, R O C return on capital employed अट्ठाईस परसेंट की, रिटर्न ऑन नेटवर्थ वो भी तीस परसेंट की, तो बढ़िया बात है। मिनिमम ये जो होने चाहिए पैरामीटर पंद्रह परसेंट के आसपास, तो तीस परसेंट बहुत अच्छे हैं। फिर इसका P price to earnings ratio twenty nine का निकल कर आता है और इसका रेवेन्यू है छः सौ इक्कीस करोड़ रुपए के आसपास का दो हज़ार चौबीस के अंदर। तो रेवेन्यू के मामले में सबसे छोटी कंपनी है। और बाकी अगर इसके पीयर्स देखें तो सत्रह से लेकर छियालीस, फोर्टी सिक्स के बीच में उनका पी निकल कर आता है अदर कंपनीज का। तो वैल्यूएशंस देखें, मतलब सबसे छोटी कंपनी है, छोटी कंपनी है, ज़्यादा बड़ी कंपनी नहीं है, तो सबसे थोड़ी सस्ती कर सकते थे, क्योंकि लोअर अगर साइड में पी देखें तो सत्रह के आसपास का निकल कर आता है, तो उसका हम मान सकते हैं कि भाई पंद्रह से लेकर सत्रह के बीच में रहता पी तो ठीक रहता, थोड़ी और सस्ती करते तो बढ़िया रहता। तो वैल्यूएशंस महंगी है, बाकी फाइनेंशियली ठीक है, वैल्यूएशंस थोड़ी महंगी है, बाकी आर ओ आर ओ सी वगैरह बढ़िया है। फिर इस आईपीओ की डिटेल्स के बारे में जानते हैं तो नौ सितंबर से लेकर ग्यारह सितंबर के बीच में ये आईपीओ ओपन रहेगा। फेस वैल्यू रखी गई है पाँच रुपये पर शेयर, प्राइस बैंड है दो सौ अट्ठाईस रुपये से लेकर दो सौ चालीस रुपये के बीच में, सिक्सटी टू मतलब बासठ शेयर्स का ये लॉट है। और इसका इश्यू साइज है पाँच सौ करोड़ रुपए का, जिसके अंदर फ्रेश इश्यू नए शेयर जारी करेगी ढाई सौ करोड़ रुपए के, नब्बे करोड़ रुपए इसकी उधारी चुकाने के अंदर, बाकी कंपनी की ग्रोथ के अंदर पैसा काम में आएगा। ओ एफ एस है ढाई सौ करोड़ रुपए का, मतलब बराबर है। तो रिटेल पोर्शन है पैंतीस परसेंट का, लिस्टिंग डेट है सोलह सितंबर को। तो ये हो गई पूरी आईपीओ की डिटेल्स। अब सबसे मेन सवाल ये आता है कि क्या इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए नहीं करना चाहिए, करे तो लिस्टिंग गेंस के हिसाब से या लॉन्ग टर्म के हिसाब से। उससे पहले आपके पास या आपके फैमिली मेंबर्स में किसी के पास डीमेट अकाउंट नहीं है, Angel One के साथ बिल्कुल फ्री में खुलवा सकते हैं, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। तो सबसे पहले लिस्टिंग गेंस के हिसाब से तो अभी देखा जाए तो GMP वगैरह के अंदर तो डिमांड नहीं है, बाकी Anchor List अच्छी आई है, सब्सक्रिप्शन का भी हमें वेट करना चाहिए, मुझे लगता है थोड़ी बहुत डिमांड बन सकती है, निराश नहीं करना चाहिए। लॉन्ग टर्म के हिसाब से इसके पॉजिटिव्स और नेगेटिव्स देख लेते हैं। तो पॉजिटिव्स में सबसे बढ़िया सेक्टर इसका बढ़िया लगा, इसका काम वगैरह अच्छा है। और ये आईपीओ के बाद डेट इसका काफ़ी कम हो जाएगा, ये भी अच्छी बात लगी। और पिछले दो साल में रेवेन्यू प्रॉफिट के अंदर अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है और इसका क्लाइंट बेस वगैरह अच्छा है, Anchor List बढ़िया है। तो ये हो गए कुछ इसके पॉजिटिव्स। नेगेटिव्स की बात करें तो इसकी वैल्यूएशंस महंगी है, थोड़ी और सस्ती करनी चाहिए थी। उसके अलावा अगर देखें तो बाकी सब तो ठीक नज़र आ रहा, मतलब इतना ज़्यादा कोई विशेष नेगेटिव नहीं है। हाँ, ओ एफ एस थोड़ा सा ज़्यादा है। बाकी अगर वैल्यूएशन सही होती तो मुझे लगता है ये और अच्छा आईपीओ साबित हो सकता था। तो अभी हमें मुझे लगता है वेट करना चाहिए और ज़्यादा जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। और ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं है क्योंकि वैल्यूएशंस नहीं है, इस कारण हो सकता है डिमांड वगैरह नहीं है। बट मुझे लगता है निराश नहीं करना चाहिए, कुछ ना कुछ मिलना चाहिए, ऐसा पर्सनली मुझे फील होता है। और मैं सही गलत कुछ भी हो सकता हूँ। तो डिसीजन आप जो भी बनाएं अपनी रिस्क और अपना एनालिसिस लगा के बनाएं। आप लोग क्या करेंगे, क्या इस आईपीओ में अप्लाई करेंगे नहीं करेंगे, मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। और ये वीडियो देखने के बाद अगर आपकी हेल्प हुई है तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो के अंदर।